हाय Friends, आज के इस video में हम जानने वाले हैं कि Attributes क्या होते हैं HTML के अंदर। तो चलते हैं, हम अपनी HTML files को VS Code के अंदर ओपन कर लेते हैं। जब आप इस पर राइट क्लिक करेंगे तो आपको ऑप्शन मिल जाएंगे शो मोर का, और यहाँ से आपको open with VS Code पर क्लिक करके इस फोल्डर को VS Code में ओपन कर लेना है। तो लास्ट video में हमने यहाँ पर element dot H T M L नाम की फाइल बनाई थी, जहाँ पर हमने एलिमेंट्स के बारे में काफ़ी कुछ जाना था। Then यहाँ पर हम एक बार फिर से नई फाइल बनाएंगे जिसका नाम देंगे Attributes dot H T M L। तो यहाँ पर हमने जो है फाइल का नाम गलत लिया है, तो देखेंगे आप कि ये जो फाइल है कुछ और ही टाइप की फाइल बन चुकी है। तो यहाँ पर हम इसको F2 से इसके फाइल नेम को रीनेम करेंगे HTML। तो आपको ध्यान रखना है जब भी आप फाइल क्रिएट करेंगे तो आपको एक्सटेंशन जो है वो आपको सही डालनी है। बेशक आपका जो फाइल नेम है वो गलत हो जाए, बट आपका जो एक्सटेंशन है डॉट एच टी एम एल ये गलत नहीं होना चाहिए, वरना जो आपकी एच टी एम एल file है वो एच टी एम एल file नहीं क्रिएट होगी, किसी और ही टाइप की फाइल क्रिएट हो जाएगी। Then enter करेंगे तो यहाँ पर आप चेक करेंगे कि अब ये एच टी एम एल file यहाँ पर क्रिएट हो चुकी है। Then shift के साथ वन प्रेस करना है और एंटर कर देना है। तो यहाँ पर बॉयलर प्लेट आई जाएगी। Then यहाँ पर हम एच वन हेडिंग के अंदर लिखने वाले हैं, क्योंकि हम Attributes जानेंगे Attributes क्या होते हैं। Attributes in H T M L, जो HTML Attributes होते हैं वो बेसिकली एडिशनल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड करते हैं किसी भी एलिमेंट के बारे में। HTML Element H one हो गया, डिव हो गया, या कोई भी एलिमेंट में आप जो है Attributes को यूज़ कर सकते हैं। जो Attributes होते हैं उनको हम हर एक एलिमेंट के अंदर यूज कर सकते हैं और उनको हमेशा स्टार्टिंग टैग के अंदर ही लिखा जाता है। तो यहाँ पर हम एक पैराग्राफ में लिख देते हैं जो इम्पोर्टेंट बातें हैं। Attributes provide the additional information about the HTML element. तो फर्स्ट लाइन यहाँ पर हमारे पास ये हो गई जो कि आपको याद रखना है। Then जो सेकंड चीज है कि जो Attributes होते हैं वो हमेशा स्टार्टिंग टैग में लिखे जाते हैं, written in starting tag. And जो सेकंड चीज है वो है can we use in every element, आप इसको हर एक एलिमेंट के अंदर यूज कर सकते हैं। तो चलते हैं हम यहाँ पर देख लेते हैं कुछ एग्जाम्पल को। तो यहाँ पर हम एच वन हेडिंग के अंदर लिख देते हैं यूज ऑफ Attributes। तो जो पहला Attributes है वो है title. तो अगर आप किसी भी एलिमेंट को title देना चाहते हैं तो आप title Attributes का यूज कर सकते हैं किसी भी एलिमेंट के स्टार्टिंग टैग में दे करके। तो जैसे कि मैं यहाँ पर एच वन के ही अंदर यूज कर लेता हूँ title.
This is title attribute heading one. Then उसके बाद इसको हम शो प्रीव्यू पे क्लिक करेंगे और इसका प्रीव्यू चेक करेंगे। तो आप चेक करेंगे, जैसे ही मैं हेडिंग वन के ऊपर जाता हूँ तो यहाँ पर ये शो करता है दिस इज title attributes. यहाँ पर इसने एक नई इंफॉर्मेशन इस हेडिंग के बारे में आपको शो कराई, दिस इज title attribute. तो इसी तरीके से आप title का यूज कर सकते हैं किसी भी एलिमेंट के अंदर। और जो सेकंड है हमारे पास, इसको मैं यहाँ से मिनिमाइज कर देता हूँ ताकि ये थोड़ा सा सही दिखेगा आपको। देन उसके बाद चलते हैं हम नेक्स्ट एट्रीब्यूट्स को देखते हैं। जो हमारे पास नेक्स्ट एट्रीब्यूट है वो है src। चलते हैं हम src को यूज करेंगे। बेसिकली जो src होता है और alt होता है वो इमेज के अंदर यूज की जाते हैं, और src को आप स्क्रिप्ट यानी कि जावास्क्रिप्ट को ऐड करने के लिए भी यूज कर सकते हैं। तो चलते हैं हम यहाँ पर चेक कर लेते हैं कि src को कैसे यूज करेंगे। तो जैसे ही आप इमेज टैग यहाँ पर लिखेंगे तो आपको उसके अंदर डिफ़ॉल्ट src और alt आपको देखने को मिल जाएगा। तो src बेसिकली रिप्रेजेंट करता है सोर्स को और alt बेसिकली अल्टरनेटिव नेम को। तो आप जब alt के अंदर कोई नेम डालेंगे तो वो इमेज के लिए शो होगा वहाँ पर, यानी कि अल्टरनेटिव नेम शो होगा जो भी आप यहाँ पर डालेंगे। उस केस में जहाँ पर ये इमेज जो है लोड नहीं हो पाता। तो चलते हैं एक इमेज को मैं यहाँ पर ले लेता हूँ। तो उसके लिए पहले मैं यहाँ पर एक इमेज ले लेता हूँ गूगल से। मैं यहाँ पर छोटे भीम की जो है इमेज ले लेता हूँ। एक्चुअली यहाँ पर मैंने बीन लिख दिया, तो यहाँ से मैं ये वाली जो इमेज है इस पर राइट क्लिक करूँगा और कॉपी इमेज लिंक पे यहाँ पर क्लिक करूँगा। तो क्या होगा, वो लिंक जो होगा वो हम src को पास कर सकते हैं। राइट क्लिक करके यहाँ से हम पेस्ट कर देंगे। उस वाले लिंक को हम यहाँ पर कंट्रोल we से पेस्ट कर देंगे। तो जैसे मैं यहाँ पर पेस्ट करूँगा इस लिंक को, तो आप चेक करेंगे इस हेडिंग के नीचे जो है ये इमेज आ चुका है। और alt के अंदर हम यहाँ पर देंगे छोटा भीम। अगर ये इमेज यहाँ पर लोड नहीं हो पाएगी, अगर ये इमेज यहाँ पर नहीं होगी तो जो alt के अंदर है ना छोटा भीम, वो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा। तो मैं यहाँ से क्या करता हूँ, तो यहाँ से मैं इस लिंक को रिमूव करूँगा कुछ टाइम के लिए। तो यहाँ से मैं इसको कंट्रोल एक्स से कट कर देता हूँ। तो आप चेक करेंगे कि यहाँ पर ये जो इमेज है वो लोड नहीं हुई। तो यहाँ पर आपको क्या मिला देखने के लिए, छोटा भीम, यानी कि ये इस इमेज के बारे में एक एडिशनल इंफॉर्मेशन प्रोवाइड कर रहा है कि इस इमेज की जगह यहाँ पर छोटा भीम इमेज होनी चाहिए। तो यहाँ पर जो alt के अंदर आप टेक्स्ट डालेंगे वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा उस कंडीशन पर जहाँ पर src के अंदर कोई भी ऑब्जेक्ट या कोई भी इमेज नहीं मिलेगी या फिर लोड नहीं हो पाएगी किसी कारण से।
तब आपको ये चीज़ देखने को मिलेगी। तो मैं आशा करता हूँ कि ये आपको src और alt का जो राग है, यानी कि जो भी सिचुएशन है वो आपको समझ में आई होगी। तो यहाँ पर जो लिंक है मैं उसको फिर से पेस्ट कर देता हूँ। तो ये जो छोटा भीम है यह फिर से यहाँ पर आ जाएगा। जो हमारे पास नेक्स्ट एट्रीब्यूट है वो है style. तो style बेसिकली हम क्या करते हैं, सीएसएस की प्रॉपर्टी को यूज़ करने के लिए लगाते हैं। जैसे कि उसका कलर क्या होना चाहिए, उसका बैकग्राउंड क्या होना चाहिए, उसकी height क्या होनी चाहिए, width क्या होनी चाहिए, तो उस चीज़ को भी हम style के अंदर मेंटेन कर सकते हैं। जैसे कि मैं यहाँ पर अगर इस हेडिंग की ही बात करूँ या फिर इस इमेज की ही बात करूँ तो यहाँ पर हम Attributes को दे सकते हैं। बट मैं यहाँ पर एक नया एच वन एलिमेंट क्रिएट करूँगा और यहाँ पर दूंगा मैं यहाँ पर, तो यहाँ पर हम दे देते हैं this is use style attribute. तो देन यहाँ पर हम एच वन के अंदर style लिखेंगे और यहाँ पर हम क्या करेंगे, इसके बैकग्राउंड को पहले चेंज करेंगे। तो बैकग्राउंड में जा करके हम इसका बैकग्राउंड कर देंगे येलो, और इसके अंदर जो टेक्स्ट कलर है यानी कि कलर हम यहाँ पर जो करेंगे वो कर देंगे वाइट। तो बेसिकली आप यहाँ पर स्क्रॉल करेंगे ऊपर की तरफ तो आप चेक करेंगे कि जो इसकी style है वो चेंज हो चुकी है। तो यहाँ पर जो बैकग्राउंड है वो येलो हो चुका है और जो इसका कलर है वाइट वो यहाँ पर आपको देखने को मिल सकता है। देन इसके बाद अगर हम कलर चेंज करें यानी कलर इसका ब्लैक करें, ऑलरेडी ब्लैक है यहाँ पर, डिफ़ॉल्ट होता है ब्लैक। देन अगर मैं यहाँ पे ग्रीन करूँ तो आप चेक करेंगे कि इसका कलर ग्रीन हो जाएगा, और ग्रीन येलो करूँ तो देखिए यहाँ पर इसका ग्रीन येलो कलर हो चुका है। अगर आप बॉर्डर देना चाहें तो आप वो भी यहाँ पर कर सकते हैं। तो यहाँ पर अगर हम बॉर्डर दें, बेसिकली बॉर्डर लगाने से पहले आपको यहाँ पर सेमी कोलन यूज़ करना होगा और यहाँ पर colon two pixel solid black. जैसे ही आप सॉलिड ब्लैक देंगे तो आप चेक करेंगे यहाँ पर, तो यहाँ पर जो इसकी थिकनेस है वो टू पिक्सल है और ये सॉलिड है और ब्लैक कलर का है। तो इस तरीके से आप यहाँ पर style Attributes का यूज़ कर सकते हैं। आने वाली video में हम और भी style के बारे में जानेंगे और सीएसएस का यूज़ करेंगे। नेक्स्ट एट्रीब्यूट जो है हमारे पास वो है width और height. तो चलते हैं हम यहाँ पर height और width इमेज को ही दे देंगे ताकि हम इमेज को मेंटेन कर पाएँ इसकी height और width को। तो यहाँ पर हम यूज़ करेंगे width Attributes, width, और ये दे देंगे हम यहाँ पर ट्वेंटी। जैसे ही मैं यहाँ पर ट्वेंटी लिखता हूँ तो आप चेक करेंगे कि जो इसकी width है यानी width जो है इसकी वो ट्वेंटी हो चुकी है। तो ट्वेंटी बहुत ज़्यादा छोटी है, आप पिक्सल भी यूज़ कर सकते हैं। यहाँ पर हम क्या करेंगे, हंड्रेड देंगे, हंड्रेड पिक्सल। जैसे ही मैं हंड्रेड पिक्सल करता हूँ तो बेसिकली ये डिफ़ॉल्ट ही पिक्सल ले लेता है, अगर आप पिक्सल ना भी लिखें तो भी चल जाएगा। तो यहाँ पर आप चेक करेंगे कि इसकी जो width है वो हंड्रेड हो चुकी है, साथ के साथ इसकी height भी हो चुकी है। तो मैं इसकी height को अगर चेंज करूँ height 200 करता हूँ तो आप चेक करेंगे कि जो इसकी height है, वो height इसकी 200 पिक्सल हो चुकी है। तो इस तरीके से आप जो है width और height Attributes का यूज़ कर सकते हैं किसी भी एलिमेंट के height और width को मेंटेन करने के लिए। तो I hope आपको height और width का समझ में आया होगा। तो जो नेक्स्ट एट्रीब्यूट है वो है href। तो href का बेसिकली यूज़ करते हैं हम एंकर टैग के अंदर। एंकर टैग बेसिकली यूज़ करता है लिंक को। जैसे ही आप उस लिंक पे क्लिक करेंगे तो आप उस लिंक वाले वेब पेज पे पहुँच जाएँगे। तो यहाँ पर हम यूज़ करते हैं एंकर टैग, यानी कि ए जैसे ही आप टाइप करेंगे और टैग दबाएँगे तो आपको ये पूरा सिंटेक्स मिल जाएगा, पूरा एलिमेंट आपको मिल जाएगा। Then यहाँ पे आपको दिखेगा href, ये Attributes ये बेसिकली लिंक को लेता है। तो जैसे ही मैं अगर इमेज वाले लिंक को यहाँ पर दूँ, बेसिकली ये भी एक लिंक ही है, तो मैं इसको यहाँ से कंट्रोल सी से कॉपी करता हूँ और href के अंदर पास कर देता हूँ। तो ये लिंक मैंने यहाँ पर दे दिया और यहाँ पर मैं लिख देता हूँ this is a Chhota Bheem image. Then उसके बाद आप चेक करेंगे कि यहाँ पर जो नीचे है आप चेक कर पाएँगे, यहाँ पे लिखा हुआ है this is a Chhota Bheem image. जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो मैं इस छोटे भीम वाले लिंक पे क्लिक करते ही इसके वेब पेज से पहुँच जाऊँगा। तो जैसे मैं इस पर क्लिक करूँ, देखिए मैंने क्लिक किया तो क्लिक करते ही मैं इस वेब पेज पे आ चुका हूँ। इसने मुझको इस पर रेंडर कर दिया एज ब्राउज़र पे। जैसे ही मैं इस पर आप क्लिक करूँगा तो ये छोटा भीम वाले इमेज पे मुझे ले जाएगा। तो आप चेक कर सकते हैं कि मैं इसी लिंक पे आ चुका हूँ जैसे ही मैंने इस लिंक पे क्लिक किया हुआ है। तो इस तरीके से आप यूज कर सकते हैं href Attributes का। किसी भी लिंक को आप वहाँ पे पास करेंगे, जैसे ही आप उस पर क्लिक करेंगे तो आप उस वाले वेब पेज से पहुँच जाएँगे। तो मैं आशा करता हूँ कि ये video आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्पफुल रही होगी। तो आने वाली video में जब हम प्रोजेक्ट बनाएंगे, जब हम वेबसाइट यानी वेब पेज बनाएंगे, तो वहाँ पर हम इन सभी चीज़ों का यूज़ करने वाले हैं। तो वहाँ पर आपको ये चीज़ें और भी अच्छी तरीके से समझ में आएंगी। तो मैं आशा करता हूँ कि ये video आपको लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। Thanks for watching this video. फिर मिलते हैं Next Video में, तब तक के लिए बाय बाय।